एक दिन तो चमत्कार हो गया था। पक्षियों ने बड़ी हिम्मत करके बाजू चील को एक पिंजरे में कैद कर लिया था। पर बाजू चील का वे जालिम पति अपनी जान बचाकर वहाँ से फ़ौरन भाग गया था।
पकड़ी गई बाजू चील, आज पकड़ी गई। बहुत परेशान किया है इसने। आए दिन हमारे बच्चों को मारकर खा जाती है ये।
ओ बाजू चील, हम पक्षी कमज़ोर हैं, पर तुम्हारी तरह बेवकूफ़ नहीं। हमने आज बहुत चालाकी से तुम्हें पकड़ ही लिया। हाँ, इसे तो पकड़ लिया, पर इसका वे जालिम पति तो यहाँ से बचकर भाग गया। कोई बात नहीं कालू कौवे, बाजू चील पकड़ में आ गई है तो इसका वे जालिम पति भी एक ना एक दिन हमारी पकड़ में ज़रूर आ जाएगा।
हाँ ज़रूर। चलो पक्षियों, मैं पेट्रोल लेकर आता हूँ। अभी के अभी इस बाजू चील को जलाकर राख कर देते हैं।
हाँ, जला दो जला दो। इस बाजू चील ने मेरे बच्चों को बहुत बुरी तरह से मारकर खाया है।
सारे पक्षी बाजू चील को जलाने के लिए तैयार थे। तभी मीनू चिड़िया बोलती है,
रुक जाओ रुक जाओ पक्षियों, अभी हम ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि मिट्ठू महाराज नहीं है जंगल में। कल जब मिट्ठू महाराज वापस जंगल में आ जाएँगे तो वो जैसा कहेंगे हम फिर वैसा ही करेंगे।
हाँ पक्षियों, मीनू चिड़िया ठीक कह रही है। मिट्ठू महाराज की अनुमति के बिना हम बाजू चील को नहीं जला सकते। अगर कल मिट्ठू महाराज ने बाजू चील को जलाने का कह दिया तो सबसे पहले मैं बाजू चील को जलाऊँगा।
चलो पक्षियों, बाजू चील यहाँ से कहीं नहीं जा सकती। सब अपने अपने घर जाते हैं, फिर कल महाराज जैसा कहेंगे हम वैसा ही करेंगे।
सब पक्षी फिर अपने अपने घरों को चले जाते हैं। बाजू चील जिस पिंजरे में कैद थी उस पिंजरे की चाबी मीनू चिड़िया के पास थी।
दोस्तों, अगर आप सबने इस कहानी को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर लें, क्योंकि ये कहानी आगे और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है।
उधर दूसरी तरफ़ बाजू चील का पति और उसका बेटा काफ़ी ज़्यादा परेशान थे।
बाबा बाबा मम्मा को लेकर आओ, मामा के बगैर मैं कैसे रहूँगा? मेरे बच्चे, तुम चिंता न करो, पक्षी बहुत चालाक हो गए हैं। बड़ी चालाकी से हम पर हमला कर दिया और बाजू चील को पकड़ लिया। पर तुम्हारे बाबा भी किसी से कम नहीं। मैं तुम्हारी मम्मा को जल्दी वहाँ से आज़ाद करवा के ले आऊँगा।
तभी वहाँ पर भागा भागा जग्गू पक्षी आता है। वे जग्गू पक्षी बहुत चालाक था। वे रहता तो पक्षियों के जंगल में था, पर वे जंगल की एक एक बात आकर बाजू चील और उसके पति को बताता था।
जग्गू पक्षी, तुमने मुझे धोखा दिया। मुझे पहले से क्यों नहीं बताया कि जंगल के पक्षियों ने हमारे लिए इतना बड़ा जाल बिछाया हुआ था जिसमें बाजू चील फंसी गई।
मुझे माफ करना बबलू चील, मैं तो जंगल से बाहर गया हुआ था, मुझे तो पता ही नहीं चला कि कब पक्षियों ने तुम चीलों को पकड़ने का उपाय बना लिया।
मैं कुछ भी नहीं जानता, मुझे किसी भी तरह बाजू चील को वहाँ से आजाद करवा के वापस लेकर आना है।
बबलू चील, सारे पक्षी बहुत गुस्से में थे, कह रहे थे कि बाजू चील को आग लगाकर जला देते हैं। वो तो अच्छा हुआ कि मीनू चिड़िया ने कहा कि मिट्ठू महाराज के आने के बाद ही वे कोई फैसला करेंगे कि बाजू चील को क्या सजा देनी है।
अगर मिट्ठू महाराज ने मेरी बाजू चील को जलाने का कह दिया तो क्या होगा?
हमारे पास कल तक का समय है, क्योंकि मिट्ठू महाराज कल सुबह आने वाले हैं। हमें किसी भी तरह आज रात को ही बाजू चील को वहां से आजाद करवा कर लाना होगा।
बस फिर बबलू चील और जग्गू पक्षी बाजू चील को आज़ाद करवाने का कोई प्लान बनाते हैं। रात हो जाती है, जंगल में हर तरफ सन्नाटा था। बाजू चील पिंजरे में अकेली बैठी बहुत ज़्यादा परेशान हो रही थी। तभी वहां पर जग्गू पक्षी और बबलू चील आ जाते हैं।
पति जी, पति जी मुझे बचा लो, मुझे यहाँ से ले चलो, वरना ये जालिम पक्षी मुझे जलाकर राख कर देंगे।
बाजू, तुम परेशान ना हो, मैं यहाँ तुम्हें लेने के लिए ही आया हूँ।
बबलू चील, तुम यहीं पर ही बैठो, मैं छुपके से मीनू चिड़िया के घर में जाता हूँ और पिंजरे की चाबी लेकर आता हूँ।
फिर जग्गू पक्षी छुपके से खिड़की के रास्ते मीनू चिड़िया के घर में घुस आता है और वे फौरन पिंजरे की चाबी उठाकर वहां से भाग जाता है।
अरे अरे ये चाबी से ताला क्यों नहीं खुल रहा?
यार जल्दी खोलो, जल्दी खोलो, वरना कोई आ जाएगा।
तभी अचानक दो बड़े बड़े जाल आकर उन दोनों पर गिरते हैं और वे दोनों भी जाल में कैद हो जाते हैं। तभी मीनू चिड़िया भी फौरन अपने घर से निकलकर बाहर आती है।
मीनू चिड़िया, हमारा उपाय सफल हो गया। बाजू चील का पति और ये जासूस पक्षी भी पकड़ा गया।
जग्गू पक्षी, मुझे तो यकीन नहीं हो रहा, तुम हमें धोखा दे रहे थे। मैंने तुम्हें कितनी बार अपने हाथ से खाना बनाकर खिलाया, तुम्हारी कितनी सेवा की, पर तुमने फिर भी हम पक्षियों को धोखा दिया।
मीनू चिड़िया, इसका मतलब तुम सोने का नाटक कर रही थी और ये जो चाबी है ये भी नकली है।
हाँ, ये सब हमारा उपाय था। हमें पता था कि बाजू चील को छुड़वाने आज उसका पति रात को जरूर हमारे जंगल में आएगा। कालू कौवे, बाजू चील तो पकड़ी गई, पर वे बबलू चील तो भाग गया। हमें उसे किसी भी तरह से पकड़ना होगा।
मीनू चिड़िया, बबलू चील को तो हम पकड़ेंगे, पर साथ ही हमें उस पक्षी को भी पकड़ना है जो हमारी सारी बातें जाकर चीलों को बताता है।
वैसे कालू कौवे, मुझे यकीन है वे जासूस पक्षी आज रात को बबलू चील को लेकर जरूर हमारे जंगल में आएगा, क्योंकि बाजू चील हमारे जंगल में है, इसीलिए आज रात को वे दोनों जरूर हमारे जंगल में आएंगे।
हाँ तो आने दो, हम बबलू चील को पकड़ लेंगे और साथ ही उस जासूस पक्षी का भी पता लग जाएगा कि आखिर हमें कौन धोखा दे रहा है।
बबलू चील, हमें पता था तुम जरूर आओगे हमारे जंगल में, इसीलिए हमने पहले से ही तुम्हें पकड़ने की योजना बना ली थी।
बस फिर दूसरे दिन सुबह मिठू महाराज वापस अपने जंगल में आ जाते हैं।
मिठू महाराज, यही वे दोनों चीलें हैं जिन्होंने हमें बहुत परेशान किया। हमारे मासूम मासूम बच्चों को बेदर्दी से मारकर खाते रहे। हाँ मिठू महाराज, आप कहें तो मैं इन दोनों चीलों को अभी के अभी जला दूं।
हाँ पक्षियों, मैं अनुमति देता हूँ, इन दोनों चीलों को जला डालो। जब इन दोनों ने हमारे बारे में नहीं सोचा तो हम क्यों सोचें इनके बारे में।
और मिठू महाराज, जग्गू पक्षी का क्या करें जो इतने सालों से हमें धोखा दे रहा था।
इसे मैं सारी जिंदगी के लिए कालाबाज के पीछे डाल दूंगा, यही इसकी सजा है।
बस फिर महाराज के हुक्म पर उन दोनों चीलों को रस्सी से बांध दिया जाता है और फिर पक्षी लकड़ियों में आग लगाकर उन चीलों को आग में जलाने लगते हैं। इस तरह वे दोनों जालिम चीलें अपने अंजाम को पहुंच जाती हैं और वे धोखेबाज जग्गू पक्षी भी हमेशा हमेशा के लिए कालाबाज में कैद हो जाता है। प्यारे दोस्तों, अगर आप सबको ये कहानी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
हम्म, इस बार तो हम पक्षियों ने अपने अपने घोंसले बहुत मजबूत बनाए हैं और हमारे घोंसले हवा से भी नहीं उड़ने वाले।
परंतु मीनू चिड़िया, जग्गू साइंटिस्ट बता रहा था कि इस बार हमारे जंगल में बहुत तेज हवाएं चलेंगी।
अरे बाप रे, ये क्या बोल रहे हो कालू कौवे? मीनू चिड़िया बिल्कुल ठीक कह रही है, इस बार हमारे घोंसलों को कुछ नहीं होने वाला।
इस बार सारे पक्षी निश्चिंत होकर आराम से अपने अपने घोंसलों में रह रहे थे।
तोती जी, तुमने ये अंडे देकर मुझे बहुत बड़ी खुशखबरी दी, मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ।
तोते जी, अभी तो और ज्यादा खुश हो जाएं, क्योंकि आज ही हमारे ये दोनों अंडे फूटने वाले हैं।
क्या? अरे वाह, मेरे बच्चे आज ही अंडों से बाहर आ जाएंगे। ये तो बहुत बड़ी खुशखबरी है, मुझे सब पक्षियों को बताना होगा अभी।
अच्छा, अगर आप जा रहे हैं तो आज की आप सब पक्षियों को दावत भी दे देना।
हाँ हाँ, क्यों नहीं, जरूर। पहली बार जो हमारे अंडों में से बच्चे निकल रहे हैं, मैं तो सबको बुलाऊंगा, सबको दावत दूंगा मैं।
तोता तो बहुत ज्यादा खुश था, वे फौरन मीनू चिड़िया के पास चला जाता है।
मीनू चिड़िया, मीनू चिड़िया, मेरे अंडे फूटने वाले हैं, तुम जल्दी से आ जाओ मेरे घोंसले में।
अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है, मैं बस अभी आती हूँ तोते।
फिर तोता कालू कौवे के घोंसले में जाता है।
कालू कौवे, रानी कौवी, जल्दी करो, जल्दी से मेरे घोंसले में चलो।
अरे अरे तोते, क्या हो गया? घोंसले में आग तो नहीं लग गई?
नहीं नहीं, आग नहीं लगी, मेरे नन्हे नन्हे बच्चे अंडों से बाहर आने वाले हैं, जल्दी चलो मेरे घोंसले में।
अरे वाह, तुम्हें बहुत मुबारक हो तोते, मैं और रानी जरूर आएंगे।
इस तरह तोता बाकी के और पक्षियों को भी अपने घोंसले में आने की दावत देता है।
फिर थोड़ी देर में सब पक्षी तोते के घोंसले में आ जाते हैं और अंडे फूटने का इंतज़ार करने लगते हैं। फिर कुछ देर में एक अंडा फूटता है और उसमें से एक नन्ही सी तोती निकलती है।
मेरी बच्ची, मेरी सुंदर तोती, कितनी प्यारी है मेरी बच्ची।
कुछ ही देर में दूसरा अंडा भी फूट जाता है और उसमें से एक नन्हा सा तोता निकलता है।
अरे वाह भाई तोते, एक बेटा और दूसरी बेटी, वाह कितने ज्यादा सुंदर हैं तुम्हारे बच्चे।
पक्षियों, तुम सब अभी कहीं पर भी नहीं जाना, मैं तुम सबके लिए मजेदार भोजन लेकर आता हूँ अभी।
बच्चों की आने की खुशी में तोता बहुत ज़्यादा खुश था। वे सब पक्षियों के लिए भोजन लेने चला जाता है। थोड़ी देर में तोता सब पक्षियों के लिए गरम-गरम बिरयानी लेकर आता है और सब पक्षी मिलकर मज़े से बिरयानी खाते हैं। और फिर सारा भोजन खाकर सब पक्षी वापस अपने अपने घोंसलों में चले जाते हैं। तोता और तोती बहुत ज़्यादा खुश थे, पर उन्हें क्या पता था कि उनकी ये खुशी कुछ ही मिनटों में ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि अचानक ही जंगल में तेज़ हवाएं चलना शुरू हो जाती हैं और जंगल के सभी पेड़ ज़ोर-ज़ोर से हिल रहे थे। बस तभी तेज़ हवा का झोंका आता है और तोते का घोंसला बच्चों समेत नीचे गिर जाता है। बच्चे बेचारे बहुत छोटे थे, वे दोनों तो उसी समय ही मर जाते हैं।
तोते जी, ये क्या हो गया? मेरे बच्चों ने तो अभी ठीक से आंख भी नहीं खोली थी और ये हादसा हो गया।
सारे पक्षी भी फौरन से वहां पर आते हैं और इतना बड़ा हादसा देखकर वे सब बहुत ज़्यादा उदास हो जाते हैं।
मैंने कहा था, कहा था ना मैंने कि इस बार जंगल में काफी तेज हवाएं चलेंगी। देख लो कितना बड़ा हादसा हो गया।
हाँ, ये जंगल हमारे किसी काम का नहीं। अगर हम इसी तरह इस जंगल में रहते रहे तो हम अपने बच्चों को खोते रहेंगे।
हाँ पक्षियों, ये तोता बिल्कुल ठीक कह रहा है। कल को हमारे भी बच्चे होंगे और हमारे बच्चों के साथ भी बिल्कुल ऐसा ही हो सकता है। ना बाबा ना, कालू जी, हम छोड़ देंगे इस जंगल को, मुझे नहीं रहना इस जंगल में। अरे पक्षियों, हवाएं तो दूसरे जंगल में भी चलती हैं। इस जंगल को छोड़ना इस समस्या का हल नहीं है, बल्कि हमें कुछ और सोचना चाहिए।
तुम चुप करो मीनू चिड़िया, आज से हमें से कोई भी पक्षी इस जंगल में नहीं रहेगा। हम सब पक्षी चलते हैं इस जंगल को छोड़कर।
ठीक है भाई, जब सब पक्षी जा रहे हैं तो मैं भी चली जाती हूँ।
तो ठीक है फिर पक्षियों, कल हम सब पक्षी दूसरे जंगल के लिए निकल जाएंगे।
वे तेज हवाएं दोबारा से रुक गई थीं। वे सब पक्षी फिर अपने अपने घोंसलों में चले जाते हैं।
चलो मैं कल रास्ते के लिए भोजन ढूंढ लेती हूँ, वरना कल रास्ते में भोजन नहीं मिलने वाला।
फिर मीनू चिड़िया भोजन ढूंढने के लिए निकल जाती है और फिर वे भोजन ढूंढती ढूंढती जंगल से काफ़ी ज़्यादा दूर निकल जाती है।
वे तो इंसानों की बस्ती में आ जाती है और वे इंसानों के बनाए हुए बड़े बड़े घर देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरान रह जाती है।
अरे ये तो मैं इंसानों की बस्ती में आ गई। यहाँ पर तो इंसानों ने अपने लिए कितने बड़े बड़े घर बनाए हैं।
मीनू चिड़िया को इंसानों के बनाए हुए घर अच्छे लगते हैं और मीनू चिड़िया फ़ौरन वापस अपने जंगल चली जाती है। और फिर वे अपने जंगल में आकर कुल्हाड़ी से पेड़ की लकड़ियाँ काटने लगती है। मीनू चिड़िया को इस तरह पेड़ की लकड़ियाँ काटते हुए देख सब पक्षी वहाँ पर आ जाते हैं।
ये क्या कर रही हो तुम मीनू चिड़िया? पक्षियों, आई हुई समस्या को देखकर भागते नहीं, बल्कि उसका हल निकालते हैं। और मुझे हमारी समस्या का एक बहुत बढ़िया उपाय मिल गया है।
क्या मतलब मीनू चिड़िया, तुम्हें कौन सा उपाय मिला है?
मुझे पहले लकड़ियाँ काटने दो, फिर देखो मैं क्या करती हूँ।
मीनू चिड़िया जल्दी जल्दी लकड़ियाँ काटने लग जाती है। थोड़ी देर में वे कुछ लकड़ियाँ काट के अपने पेड़ पर आकर उन लकड़ियों से घर बनाने लगती है। रात हो गई थी, सब पक्षी तो आराम से अपने घोंसले में सो गए थे, पर मीनू चिड़िया काफ़ी मेहनत से अपना लकड़ियों का घर बना रही थी। दूसरे दिन सुबह मीनू चिड़िया अपना लकड़ियों का मज़बूत घर बनाकर बिल्कुल तैयार कर देती है।
अरे वाह, ये तो बिल्कुल इंसानों जैसा घर बन गया। ऐसे घर तो इंसान बनाते हैं। हाँ कालू कौवे, सिर्फ़ इंसान नहीं बल्कि हम पक्षी भी मेहनत करके सब कुछ बना सकते हैं।
मीनू चिड़िया, अगर हम सब पक्षियों के पास भी ऐसे ही घर हों तो इस जंगल को छोड़ के जाने की कोई टेंशन ही नहीं। बस अब हम पक्षी भी बिल्कुल ऐसे ही लकड़ियों के घर बनाएँगे ताकि इस जंगल को छोड़ के जाने की ज़रूरत न पड़े।
मीनू चिड़िया के उपाय की वजह से सब पक्षी अब उस जंगल को छोड़कर नहीं जाते। दोस्तों, अगर आप सबको ये कहानी पसंद आई तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और कमेंट में हमें अपनी राय देना ना भूलें।
आहा, क्या स्वादिष्ट पिज्जा था, खाकर मजा आ गया। वाह राजू कौवे, तुम्हारे तो बहुत मजे हैं। तुम रोजाना पिज्जा बर्गर और बाहर के खाने खाते हो। क्या तुम्हारी मम्मा तुम्हें कुछ नहीं बोलती? मेरी मम्मा बहुत अच्छी हैं, मुझसे बहुत प्यार करती हैं। मैं उनसे जो कहता हूँ मुझे फौरन लाकर देती हैं।
ये सब देखकर मानो चिड़ा सोच रहा था।
एक मेरी मम्मा है जो मुझे बाहर का खाना खाने ही नहीं देती। क्या मेरी मम्मा मुझसे प्यार नहीं करती?
ये सोचते सोचते मानो चिड़ा उदास होकर अपने घर चला जाता है।
आओ मानो चिड़े, ये देखो, मैंने अपने बेटे के लिए ये दाल चावल बनाए हैं। चलो अब इसे जल्दी से खा लो। मम्मा, नहीं खाना मुझे आपके ये बेकार दाल चावल, मुझे तो पिज्जा खाना है। मानो, ये क्या तरीका है? भोजन को बुरा नहीं कहते। चलो जल्दी से खा लो इसे। मुझे कुछ नहीं सुनना, मुझे पिज्जा खाना है। पता है, रानी आंटी राजू कौवे से बहुत प्यार करती हैं। जो माँगता है उसे फौरन से मिल जाता है। लगता है मम्मा, मैं तो जैसे आपका कोई सौतेला बेटा हूँ जो आप मेरे साथ ऐसा करती हो। ओ अच्छा, अब समझ आया। ये सब तुम राजू कौवे को देख कर कर रहे हो ना? देखो मानो चिड़े, बाहर के पिज्जा बर्गर सेहत के लिए बिल्कुल अच्छे नहीं होते। तुम्हारी मम्मा तुमसे बहुत प्यार करती हैं और बस मैं यही चाहती हूँ कि मेरा मानो कभी बीमार ना हो। चलो बेटा, अब जिद ना करो और जल्दी से ये दाल चावल खाओ।
मानो चिड़ा चुप हो जाता है और चुपचाप दाल चावल खाने लगता है।
मेरी मम्मा तो मेरी बात कभी नहीं मानेंगी, परंतु मैं भी रोजाना बाहर के खाने खा कर रहूंगा।
दोस्तों, अगर आप सबने इस कहानी को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर लें, क्योंकि ये कहानी आगे और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है।
अगले दिन सुबह मानो चिड़ा स्कूल जा रहा था।
ये लो मानो चिड़े, तुम्हारा भोजन, याद से खा लेना इसे और स्कूल से बचाकर बिल्कुल मत लाना। हाँ मैं खा लूंगा मम्मा, परंतु आज हमारी स्कूल टीचर ने सब बच्चों को सौ सौ रुपए लाने का कहा है। अच्छा चलो मैं लाकर देती हूँ अभी।
मानो चिड़ा मीनू चिड़िया से झूठ बोलकर सौ रुपये लेकर स्कूल चला जाता है और वे रास्ते में एक पेड़ के किनारे मीनू चिड़िया का दिया हुआ भोजन फेंक देता है।
जान छूटी मेरी इस बेकार भोजन से, चलो अब स्कूल जाता हूँ।
रास्ते से मानो चिड़ा मीनू चिड़िया के दिए हुए पैसों से पिज्जा खरीदकर स्कूल चला जाता है।
अरे वाह भाई, क्या बात है मानो चिड़े, तुम्हारी मम्मा ने आज भोजन में तुम्हें पिज्जा कैसे दे दिया? क्योंकि मेरी मम्मा मुझसे बहुत प्यार करती हैं। मैंने जिद की और उन्होंने मुझे पिज्जा लाकर दे दिया।
बस फिर मानो चिड़ा मजे से वे पिज्जा खाने लगता है। अगले दिन भी स्कूल जाने के समय मानो चिड़ा मीनू चिड़िया से पैसे मांगता है।
मम्मा, कल स्कूल जाते हुए रास्ते में मुझसे सौ रुपए कहीं गिर गए थे। मैंने बहुत ढूंढे पर मुझे नहीं मिले। पर आज मुझे लाजमी अपनी टीचर को वो सौ रुपए देने होंगे, वरना टीचर मुझे बहुत डांटेंगी। क्या बेटा, पैसों का ध्यान रखना था ना तुम्हें। चलो ये लो, मैं सौ रुपए दे रही हूँ तुम्हें, अब एहतियात से लेकर जाना।
मानो चिड़ा खुश हो जाता है और वे कल की तरह आज भी पेड़ के किनारे मीनू चिड़िया का दिया हुआ भोजन फेंक देता है और उन पैसों से गरम-गरम बर्गर खरीदकर स्कूल ले जाता है।
अब तो जैसे मानो चिड़े के मज़े ही आ गए थे। वे रोज़ाना मीनू चिड़िया से झूठ बोलकर पैसे ले जाता और स्कूल में आकर बाहर के खाने खाता था।
आ गया मेरा बेटा स्कूल से। मानो चिड़े, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि मेरा बेटा मेरा दिया हुआ सारा भोजन खा लेता है। हाँ मम्मा, आज आपने बहुत मज़े के दाल चावल बनाए थे, खाकर मज़ा आ गया। अरे पर मैंने तो इससे पुलाव दिए थे, तो ये मानो चिड़ा मुझसे झूठ क्यों बोल रहा है? लगता है कुछ गड़बड़ है।
आज की पूरी रात बस बेचारी मीनू चिड़िया अपने मानो चिड़े के बारे में ही सोच रही थी।
अब तो मानो चिड़ा रोजाना मुझसे सौ रुपये मांगने लगा है और भोजन भी सारा खा लेता है, जरा सा भी नखरे नहीं करता। हम्म, लगता है अब मुझे मानो चिड़े पर नजर रखनी होगी।
बस अगले दिन सुबह मानो चिड़ा रोजाना की तरह आज भी नया बहाना बनाकर मीनू चिड़िया से पैसे माँगता है।
मम्मा, आज स्कूल में पार्टी है, आप मुझे सौ रुपये दे दो ना, हम बच्चे मिलकर आज आइसक्रीम खाएंगे। हाँ हाँ ये लो मानो तुम्हारे सौ रुपये।
मानो चिड़ा आज भी सौ रुपये लेकर अपने स्कूल चला जाता है, पर आज मीनू चिड़िया भी उसके पीछे पीछे जाती है। मानो चिड़ा वही रोज की तरह आज भी पेड़ के किनारे मीनू चिड़िया का दिया हुआ भोजन डाल देता है और फिर एक दुकान से पिज्जा खरीद कर खाने लगता है। पर आज मीनू चिड़िया छुपके छुपके ये सारा कुछ देख लेती है।
मानो चिड़े, मैंने सब देख लिया कि तुम अपनी मम्मा को किस तरह से धोखा दे रहे हो। कितने दिनों से तुम मेरा बनाया हुआ भोजन यहाँ लाकर फेंक रहे थे।
तभी जमीन पर पड़ा हुआ वो भोजन देखकर एक नन्हा गरीब कबूतर वहां पर आता है।
अरे ये तो गंदा है, जमीन पर पड़ा हुआ है, तो तुम इसे क्यों खा रहे हो? क्योंकि मैं बहुत ज्यादा गरीब हूँ, मेरे घर भोजन नहीं बनता, सारा सारा दिन भूखे रहना पड़ता है, इसीलिए मैं रोजाना यहाँ पर आकर ये स्वादिष्ट पड़ा हुआ भोजन खा लेता हूँ। वाकई में ये भोजन बहुत मजे का होता है, खाकर मजा आ जाता है।
ये सब सुनकर मानो चिड़े को अपनी गलती पर बहुत एहसास होता है और वे रोने लगता है।
मम्मा, मम्मा मैं समझ गया हूँ कि हमें हमेशा भोजन की कदर करनी चाहिए। मैं आज के बाद कभी भी भोजन को बुरा नहीं बोलूँगा। इस भोजन को मैं बुरा समझकर इसे फेंक देता था, पर मुझे क्या पता था कि इस भोजन के लिए कई पक्षी तरसते हैं।
मानो चिड़ा इस तरह मीनू चिड़िया से माफी मांगता है। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें भोजन की कदर करनी चाहिए, क्योंकि आज भी ऐसे कई लोग हैं जो भोजन के लिए तरसते हैं।